Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं नीट रूट्स। और आज हम cybersecurity के एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है CIA model. So let's continue. So guys, सबसे पहले जान लेते हैं CIA model क्या है। CIA model cyber security की एक इम्पोर्टेंट फ्रेमवर्क है जिसका मतलब होता है confidentiality, integrity और अवेलेबिलिटी। इस मॉडल का उपयोग करके डेटा और सिस्टम्स की सुरक्षा को बरतने में मदद मिलती है। CIA model का इस्तेमाल करके ऑर्गेनाइजेशंस अपने cybersecurity मेजर्स को डिजाइन करते हैं ताकि उनका डेटा और सिस्टम सुरक्षित रहे और सभी प्रकार के साइबर अटैक से बचाव हो सके। सो लर्नर्स, अब CIA model को एक एग्जांपल से समझते हैं। एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक चतुर व्यक्ति प्रोफेसर असुर रहते थे। उनका काम था इंपॉर्टेंट जानकारी को रखे रहने में मदद करना, जैसे कि हमारे बैंक डिटेल्स। प्रोफेसर असुर को ये पता था कि उनके काम को गलत नज़रों से बचाना, गलत आहट से बचाना और उसका गलत इस्तेमाल होने से बचाना कितना इम्पोर्टेंट है। साथ ही उसकी ज़रूरत पड़ने पर टाइम में अवेलेबल होना भी ज़रूरी था। लेकिन प्रोफेसर असुर चाहते थे कि ये जानकारी सिर्फ वही लोग देखें जो इसका सही इस्तेमाल करेंगे, इसलिए उन्होंने अपनी जानकारी को सुरक्षित करने के लिए कुछ खास तरीके इस्तेमाल किए, जैसे एक सुरक्षित पासवर्ड। प्रोफेसर असुर ने सोच समझकर ये फैसला लिया कि सिर्फ विश्वसनीय लोग ही उनके कंप्यूटर को एक्सेस कर सकते हैं जो उनके इस काम में साथ देंगे, और वो स्पेशल पासवर्ड सिर्फ उन्हीं लोगों को पता था जिनको प्रोफेसर अपनी टीम में रखे थे, जिसकी वजह से कोई भी बिना इजाज़त के कंप्यूटर में नहीं जा पाता। लेकिन ये काम सिर्फ शुरुआत थी। प्रोफेसर ने अपनी जानकारी को ऐसे सुरक्षित रखा कि कोई भी उसमें कुछ भी गड़बड़ नहीं कर सकता। जैसे जब आप अपने चेक को साइन करते हैं तब उसमें आपका सिग्नेचर होता है, वैसे ही प्रोफेसर असुर ने भी किया। उन्होंने अपने जानकारी पर एक डिजिटल सिग्नेचर लगा दिया ताकि कोई भी उसमें गड़बड़ी ना कर सके और कुछ भी ना बदल सके। बट एक दिन उनके सिस्टम पर एक साइबर अटैक हुआ और हैकर प्रोफेसर के सिस्टम का डेटा चोरी करने का असफल प्रयास करने लगे, क्योंकि प्रोफेसर ने अपने सिस्टम में सेल्फ डिस्ट्रक्टिव इंक्रिप्शन लगाया था, जिसकी वजह से अगर कोई उनके सिस्टम के पासवर्ड को इंक्रिप्ट करने का ट्राई करता है तो उसमें रह गए सारे डेटा सेल्फ डिस्ट्रक्ट हो जाएंगे और बहुत ही सिक्योर क्लाउड स्टोरेज पर जाकर बैकअप हो जाएंगे, जिसको एक्सेस करना बहुत ही मुश्किल होता है। और अगर कोई पासवर्ड इनक्रिप्ट करने को ट्राई करता है तो प्रोफेसर के डिवाइस में अलार्म बजने लगता है, जिसकी वजह से उनको पता चल जाता है कि उनके सिस्टम पर साइबर अटैक हुआ है। उसके बाद प्रोफेसर ने अपना सिस्टम बंद कर दिया और अगर उनको किसी काम के लिए उस डेटा का एक्सेस चाहिए होता था तो वो अपने क्लाउड स्टोरेज पर अपने डिजिटल सिग्नेचर की मदद से उसका एक्सेस लेकर अपना काम चला सकते हैं। अंत में हैकर हार गया क्योंकि प्रोफेसर असुर ने अपनी जानकारी को सुरक्षित रखा। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि कैसे हम अपनी इम्पोर्टेंट जानकारी को सिक्योर रख सकते हैं और उनमें कोई भी चेंजेस बिना हमारे परमिशन के नहीं हो सकती है, और कैसे अपने डेटा को कंप्यूटर में सेफ रख सकते हैं। अब तो आप समझ ही गए होंगे कॉन्फिडेंशियलिटी। इसका मुख्य उद्देश्य ये होता है कि सिर्फ ऑथराइज्ड यूज़र ही डेटा और इन्फॉर्मेशन तक पहुंच सकें। इसका मतलब होता है कि सिर्फ वो लोग जो डेटा देखने या एक्सेस करने में ऑथराइज्ड हैं, उनके अलावा कोई और डेटा को नहीं देख सकता। integrity, इसका मुख्य उद्देश्य ये होता है कि डेटा को असल और सही रखना है ताकि कोई भी उसमें किसी भी तरह का चेंजेस नहीं कर सके। डेटा integrity का ध्यान रखा जाता है ताकि किसी भी प्रकार का गलत चेंजेस को रोका जा सके। अवेलेबिलिटी, इसका मुख्य उद्देश्य ये होता है कि डेटा और सिस्टम हमेशा उपलब्ध रहें, यानी जब भी आवश्यक हो ऑथराइज्ड यूजर डेटा का एक्सेस कर सकें और सिस्टम का उपयोग कर सकें। और ये तीनों ट्रायड्स मिलकर एक स्ट्रॉन्ग सिक्योर ऑर्गेनाइजेशन की फाउंडेशन बनाती है। एंड ऑलमोस्ट सभी कंपनीज इस ट्रायड को फॉलो करके अपने सिस्टम और नेटवर्क को सिक्योर करती है। And as an ethical hacker और पेन टेस्टर हम लोगों को ये कंसेप्ट समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और आगे हम इस कंसेप्ट की मदद से अपनी हैकिंग जर्नी में बिना कोई रुकावट के पेन टेस्टिंग या फिर बग बाउंटी कर सकते हैं। या फिर अगर कोई कंपनी हमें उनके सिक्योरिटी एनालिस्ट के पोस्ट पर अपॉइंट करती है तो हमें इस ट्रायड को लेकर ही उनको सिक्योरिटी देना पड़ता है। और आप समझ सकते हैं कि जिस कंपनी की सिक्योरिटी में ये ट्रायड यूज ना की गई हो, उनके सिस्टम पर हैकर्स इजीली अटैक करके एक्सेस पा सकते हैं और उनके कंपनी को बहुत नुकसान पुगा सकते हैं या फिर उनके डेटा को लीक करके उनको बहुत ज़्यादा डैमेज कर सकते हैं। सो गाइस, ये था हमारा आज का सेशन जहां पर हमने CIA model को डीप में जाना और अपने डेटा को कैसे सेफ रख सकते हैं उसके कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स के बारे में जाना। और अगले वीडियो में हम पेनिट्रेशन टेस्टिंग के बारे में अच्छे से जानने वाले हैं। Till then stay safe, stay secure, thank you.